आयोध्या राम मंदिर मामले में सुप्रीम कोट में सभी पक्षकारों से 18 अक्टूबर तक दलीलों को पूरा करने के टिपणी पर राम जन्म भूमी न्यास के वरिष्ट सदस्य महंत कमल नयन दास ने मंदिर निर्मान कारिया आरंब किये जाने को लेकर पूरी तयारी किये जाने का दावा कर रहे हैं महंत कमल नयन दास ने सुप्रीम कोट के इस फैसले का स्वागत करते हुए कहा सुप्रीम कोर्ट का यह सराहन्य कदम है इस दे नवंबर तक फैसला भी आ सकता है बहुत स्वागत पूर्ण है हम लोग बड़ा असा लगाए हुए सुप्रीम कोर्ट के फैसले की बाट दो रहे हैं भगवान स्री राम जी के जन्वों पर भप मंदिर निर्माण का सारा कारी हम लोगों ने पूरा कर लिया है अच्सा है यह तो समझोता पमझोता की बात बिर्थ है खाली टालने की बात कही जा रही है हम तो यही आसा देख रहे हैं जैसा भी सुप्रीम कोर्ट को फैसला देना हो ऐसा फैसला देग बाकी नेड़े हमारा कोड़ की तरिया में रोख करेंगे